दोस्तों आ चुके हैं एक नई video के साथ में। अगर आपकी एज 18 वर्ष से नीचे है, आप एक minor हैं, लेकिन आप गूगल पे, phonepe, Paytm जैसे एप्लीकेशन को यूज़ कर कर क्यूआर कोड स्कैन करके किसी को भी पेमेंट करना चाहते हैं या फिर किसी को पेमेंट सेंड करना चाहते हैं या फिर किसी से पैसे आप रिसीव करना चाहते हैं, लेकिन आप UPI एप्लीकेशन को यूज़ करना चाहते हैं, तो इस video के अंदर एक नहीं, दो नहीं, टोटल हम आपको ऐसे तीन प्रोसेस बताने वाले हैं जिसके माध्यम से आप गूगल पे, phonepe, Paytm जैसी एप्लीकेशन को यूज़ कर पाओगे। जिसमें से एक ऐसा हम आपको तरीका बताएंगे जिससे घर बैठे-बैठे मात्र पाँच मिनट के अंदर अंदर आप गूगल पे, phonepe, Paytm जैसे एप्लीकेशन के अंदर अकाउंट बनाकर अपनी UPI id क्रिएट कर सकते हो और किसी से भी पैसे ले सकते हो और किसी को भी पैसे सेंड कर सकते हो। तो ये video बहुत ज़्यादा आपके लिए यूज़फुल है। अगर आपकी एज 10 साल से 18 साल के बीच में है, आप एक minor हैं और आप UPI एप्लीकेशन को यूज़ करना चाहते हैं, तो video को शुरू कर लेते हैं। अब उससे पहले एक हम आपका डाउट क्लियर कर देते हैं। मान के चलो अगर आप UPI एप्लीकेशन को यूज़ करने के लिए बैंक जाते हो अकाउंट ओपन करवाने के लिए, तो वहाँ पर आपके सामने कई सारी प्रॉब्लम आ जाती हैं। सबसे पहले बैंक वाले आपसे आपके गार्जियन के डॉक्यूमेंट मांगते हैं, तभी वहाँ पर आपका अकाउंट ओपन हो पाता है और काफ़ी मुसीबतों का आपका सामना भी करना पड़ता है, जिससे आप UPI एप्लीकेशन यूज़ नहीं कर पाते हो। साथ ही साथ यहाँ पर हम जो आपको तीन प्रोसेस बताने वाले हैं, जिसमें से एक ऐसा हम आपको प्रोसेस बताएंगे जिससे आप घर बैठे ही आप अपनी UPI id पर अकाउंट को क्रिएट कर सकते हैं और अपनी UPI id को बना सकते हैं। तो सबसे पहले हम शुरुआत करते हैं इंडिया पोस्ट पेमेंट बैंक से। देखिए, अगर आपकी एज 10 साल से ऊपर है और अठा-, 18 वर्ष के बीच में है, तो आप इंडिया पोस्ट पेमेंट बैंक में अपने अकाउंट को ओपन करवा सकते हो। अब ये डायरेक्ट अकाउंट आप खुद से ओपन नहीं कर सकते हो, लेकिन मान के चलो कि अगर आप गांव वगैरह में रहते हैं तो आपके पास डाकिया वगैरह आता होगा। अब डाकिया के पास माइक्रो एटीएम का आईडी और पासवर्ड होता है और वो आपका minor अकाउंट ओपन कर सकता है। वहाँ पर पैन कार्ड की ज़रूरत नहीं पड़ती है और मात्र आधार कार्ड के थ्रू आपका बैंक अकाउंट ओपन हो जाता है। अगर आपके आधार कार्ड से मोबाइल नंबर नहीं लिंक है तब भी वो अपनी आईडी के थ्रू अकाउंट ओपन करवा देगा, क्योंकि वहाँ पर आपका अंगूठा लगवाया जाएगा। अब आपकी एज अगर अठारह दस साल से ऊपर है तो जाहिर सी बात है कि आपका आधार कार्ड भी बना हुआ होगा। तो या तो फिर दोस्तों आप इंडिया पोस्ट पेमेंट बैंक के अंदर अपना अकाउंट ओपन करवा सकते हैं और उसके बाद में जैसे आप उसकी मोबाइल बैंकिंग पर रजिस्ट्रेशन करेंगे वहां पर आपको वर्चुअल डेबिट कार्ड मिल जाएगा, जिसके माध्यम से आप गूगल पे, phonepe, Paytm जैसे एप्लीकेशन को यूज़ कर सकते हैं। अब यहाँ पर दोस्तों दूसरा तरीका यह है, आप चाहो तो Airtel payment bank के अंदर भी अपने अकाउंट को ओपन करवा सकते हैं। देखिए, Airtel payment bank की बीसी पर आपको जाना होगा। अब वहां पर भी आपको आधार कार्ड की ही ज़रूरत पड़ेगी। अगर पैन कार्ड नहीं होगा तब भी उसके अंदर आपका अकाउंट ओपन हो जाएगा। मात्र आधार कार्ड के थ्रू Airtel payment bank वाले भी आपका अकाउंट ओपन कर देंगे, वहां पर भी अंगूठा लगवाकर आपका अकाउंट ओपन कर दिया जाएगा।
इसके बाद में दोस्तों जब आपका एयरटेल पेमेंट बैंक के अंदर अकाउंट ओपन करवाने जाओगे तो वहाँ पर आपका अंगूठा लगाकर अकाउंट ओपन कर दिया जाएगा और 100 से पचास रुपये का चार्ज आपसे लिया जाएगा, जो कि वो पैसा आपके बैंक अकाउंट के ही अंदर रहेगा, ठीक है। तो वहाँ पर भी एयरटेल पेमेंट बैंक के अंदर अपने अकाउंट ओपन करवा सकते हो। इसके बाद में इसकी मोबाइल बैंकिंग में ही आपको वर्चुअल डेबिट कार्ड मिल जाएगा और उसके माध्यम से भी आप गूगल पे, phonepe, Paytm जैसे एप्लीकेशन को यूज़ कर सकते हैं। अब ये दोस्तों जो हमने आपको दो प्रोसेस बताए हैं, जिसमें से या तो आप इंडिया पोस्ट पेमेंट बैंक की डाकिया या फिर वीसी के थ्रू अपना आधार कार्ड के थ्रू अकाउंट अकाउंट को ओपन करवा सकते हैं, या फिर दोस्तों आप एयरटेल पेमेंट बैंक में वीसी के थ्रू अकाउंट ओपन करवा सकते हैं। यहाँ पर आधार कार्ड के थ्रू ही आपका अकाउंट ओपन कर दिया जाएगा। इन दोनों का अगर आप लाइव प्रोसेस देखना चाहते हो कि कैसे वे लोग अकाउंट ओपन करते हैं, फिर चाहे इंडिया पोस्ट पेमेंट बैंक का हो या फिर एयरटेल पेमेंट बैंक का हो, तो इन दोनों वीडियोस के लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। हमने पहले से video को बना रखा है। अब यहाँ पर दोस्तों तीसरा और सबसे लेटेस्ट प्रोसेस हम आपको ऐसा बताएंगे जहाँ पर दोस्तों आपका घर बैठे अकाउंट ओपन हो जाएगा और घर बैठे आप सभी UPI एप्लीकेशन को आप यूज़ कर सकते हैं। लेकिन यहाँ पर आपके गार्जियन की डॉक्यूमेंट की ज़रूरत पड़ेगी। अब मान के चलो कि अगर आपकी एज दस साल से ऊपर है और अट्ठारह वर्ष के बीच में है और आप अपना एक बैंक अकाउंट ओपन करना चाहते हैं, तो आप घर बैठे तो आप अकाउंट को ओपन नहीं कर सकते हैं। लेकिन एक ऐसा हम आपको तरीका बताने वाले हैं जिससे आप एयरटेल पेमेंट बैंक के अंदर या फिर Nsdl payment bank के अंदर अकाउंट को ओपन करवा सकते हैं। देखिए, एयरटेल पेमेंट बैंक और Nsdl payment bank के अंदर आपको वीडियो केवाईसी करना नहीं होता है, लिमिटेड केवाईसी के साथ में आपका इंस्टेंट ही अकाउंट घर बैठे ओपन हो जाता है। और यहाँ पर दोस्तों अकाउंट ओपन करने के लिए सबसे पहले आपके पापा या फिर मम्मी का आधार कार्ड और पैन कार्ड की ज़रूरत पड़ेगी। इसके बाद में दोस्तों आप या तो एयरटेल पेमेंट बैंक में अकाउंट ओपन कर सकते हैं या फिर Nsdl payment bank के अंदर अकाउंट ओपन कर सकते हैं। एक चीज़ ये आपको ध्यान रखना है कि आपके मम्मी पापा के आधार कार्ड से मोबाइल नंबर लिंक होना चाहिए और आपका घर बैठे दोस्तों अकाउंट ओपन हो जाएगा और इन दोनों के अंदर आपको वर्चुअल डेबिट कार्ड प्रोवाइड कराया जाएगा और जिसके माध्यम से आप गूगल पे, phonepe, Paytm जैसी एप्लीकेशन को आप इंस्टेंट ही यूज़ कर सकते हैं और आपको कहीं भी जाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो हमारा कहने का मतलब है कि अगर आपके पास मम्मी पापा का आधार कार्ड, पैन कार्ड आपको अगर मिल जाए तो उनका आप अकाउंट ओपन कर सकते हैं एयरटेल पेमेंट बैंक के अंदर या फिर Nsdl payment bank के अंदर। अगर ये आपको नहीं पता है कि आप एयरटेल पेमेंट बैंक के अंदर अकाउंट कैसे ओपन कर सकते हैं या फिर Nsdl payment bank के अंदर अकाउंट कैसे ओपन कर सकते हैं, तो उन दोनों वीडियोस के लिंक भी आपको video के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। उनको video देख करके आप अपने मम्मी पापा के आधार कार्ड या फिर पैन कार्ड के थ्रू अकाउंट को ओपन कर लेना और वहाँ पर आपको डेबिट कार्ड भी प्रोवाइड कराया जाएगा। उसके माध्यम से आप सभी UPI एप्लीकेशन को आप यूज़ कर पाओगे। तो इस तरीके से दोस्तों आप घर बैठे बैठे तीनों प्रोसेस में से अगर आपने एक प्रोसेस को फॉलो कर लिया तो उसके बाद में आप सभी UPI एप्लीकेशन को आप यूज़ कर सकते हैं। अगर आप लास्ट वाला प्रोसेस फॉलो करेंगे तो घर बैठे पाँच मिनट के अंदर आपके मम्मी पापा के आधार कार्ड, पैन कार्ड के थ्रू आपका अकाउंट भी ओपन हो जाएगा और आप अपनी UPI एप्लीकेशन को भी पूरी तरीके से यूज़ कर पाओगे। तो हमें उम्मीद है इस video के अंदर पूरी तरीके से अगर आपको जानकारी समझ में आ गई है और अगर आपके लिए एक भी प्रोसेस पूरी तरीके से काम कर गया है तो video के नीचे comment करके ज़रूर बताना। और अगर आपको इस video के अंदर पूरी तरीके से जानकारी समझ आ गई तो video को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। मन में कोई डाउट है comment करके पूछ सकते हो, हम आपको रिप्लाई ज़रूर देंगे। तो फिर मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट video में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।